नमस्कार, आप देख रहे हैं NewzWorldIndia. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साल दो हज़ार बाईस तक देश के सभी बेघर परिवारों को पक्का आवास मुहैया कराने का लक्ष्य हासिल करने के लिए अहम कदम उठाया है। इस दिशा में पीएम मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लाइट हाउस प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया। नए साल के मौके पर भारत और जापान के बीच संबंध को अच्छा बनाने का संदेश देते हुए भारत में जापान के राजदूत संतोषी सुजुकी ने नववर्ष की शुभकामनाएं दी। Corona Vaccine को लेकर सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी की आज अहम बैठक शुरू हो गई है। इसमें ऑक्सफोर्ड की Corona Vaccine को इमरजेंसी अप्रूवल देने पर विचार होगा। एटा के एक गांव में एक पाकिस्तानी महिला के गांव का प्रधान बनने का मामला सामने आने पर स्थानीय प्रशासन में हड़कंप मच गया। फिलहाल पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी। बागपत में कोहरे के कारण अठारह से ज्यादा गाड़ियां आपस में टकरा गई हैं। इस हादसे में कई लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। पुलिस ने सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। हरियाणा के सोनीपत जिला कारागार में दहेज हत्या के आरोपी निलंबित एस डी ओ का शव बैरक में पंखे से लटका मिला। बताया जा रहा है कि एस डी ओ ने आत्महत्या की है। पंजाब पुलिस ने लुधियाना से पाकिस्तान के लिए जासूसी करने वाले एक शख्स को किया गिरफ्तार। पुलिस शख्स से पूछताछ में जुटी। मुरादाबाद में घने कोहरे के बीच एक हादसा हो गया, जिसमें तीन मासूमों की मौत हो गई है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले की पुलिस ने तीन साल की बच्ची के रेप और मर्डर के आरोप में पैंतीस साल के एक हिस्ट्री शीटर को किया गिरफ्तार। आरोपी हाल ही में जेल से छूटकर आया था। बागपत में देर रात पुलिस और बदमाशों के बीच हुई मुठभेड़। मुठभेड़ में पच्चीस हजार के नामी बदमाश को लगी गोली। फिलहाल पुलिस ने बदमाश को अस्पताल में किया भर्ती। आगरा में बैंक की शाखा में हुई डकैती के मामले में फरार चल रहे आरोपी नरेंद्र को पुलिस ने मुठभेड़ के बाद किया गिरफ्तार। जालौन में संदिग्ध परिस्थितियों में विवाहिता की मौत हो गई है। मायके पक्ष के लोगों ने ससुरालियों पर हत्या का आरोप लगाते हुए पति की पिटाई कर दी। पुलिस मामले की जांच में जुटी। नोएडा में थाना पुलिस ने गुलेल और छर्रों की मदद से कार का शीशा तोड़कर लूटपाट करने वाले ठक ठक गैंग के तीन बदमाशों को किया गिरफ्तार। पुलिस बदमाशों से पूछताछ में जुटी। राजधानी दिल्ली के द्वारका के भरत विहार में रहने वाली दिल्ली पुलिस की महिला कांस्टेबल ने अपने घर में पंखे से लटककर आत्महत्या कर ली। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। आगरा में पुलिस चौकी में तोड़फोड़ और आगजनी के मामले में दो एफ I R दर्ज कर ली गई हैं और एक सौ पच्चीस अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज किया गया। नोएडा में पुलिस ने कुख्यात गैंगस्टर सुंदर भाटी के दाहिने हाथ माने जाने वाले तीन बदमाशों की करोड़ों रुपए की संपत्तियों को किया कुर्क। जयपुर में कस्टम विभाग ने एयरपोर्ट पर करीब अठारह लाख रुपए का सोना जब्त किया। फिलहाल पुलिस सोने लाने वाले तस्कर से पूछताछ कर रही है। राजस्थान में एंटी करप्शन ब्यूरो ने एक पटवारी को सात हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए किया गिरफ्तार। अधिकारियों ने पटवारी के घर से अट्ठावन लाख रुपए की नकदी की जब्त। रोहित शर्मा ने मेलबर्न क्रिकेट मैदान में पहली बार अभ्यास सत्र में भाग लिया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सात जनवरी से शुरू हो रहे सिडनी टेस्ट में सलामी बल्लेबाज को खेलने की संभावना जताई जा रही है।
टीम इंडिया के तीसरे टेस्ट से पहले बड़ा झटका उनको मिल गया है। तेज गेंदबाज उमेश यादव ऑस्ट्रेलिया सीरीज से बाहर हो गए। वह सीरीज के बाकी दो मैचों में अब नहीं खेल पाएंगे। टीम इंडिया ने तीसरे टेस्ट से पहले मेलबर्न में दो हज़ार इक्कीस के आगमन का जश्न मनाया। स्टार बल्लेबाज के एल राहुल ने सोशल मीडिया पर तस्वीर साझा की। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन बीस जनवरी को पदभार ग्रहण करने वाले हैं। इसके बाद उन्होंने ट्रंप के कई फैसलों को बदलने की घोषणा की। भारत आज से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य बन गया है। भारत को आठवीं बार ये अहम जिम्मेदारी मिली है। दुनिया के हर हिस्से में नए साल का स्वागत बहुत ही धूमधाम से मनाया गया है और इसी बीच दुबई की पहचान बुर्ज खलीफा पर जमकर आतिशबाजी की गई। कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन ने चीन में भी दी है दस्तक। ब्रिटेन से लौटी तेईस साल की एक महिला में कोरोना का नया स्ट्रेन मिला। फिलहाल पांच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorldIndia के साथ। नमस्कार।